नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल nayan gk world में। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। वीडियो स्टार्ट करते हैं। जीवों की द्विनाम पद्धति के जन्मदाता कौन थे? ऑप्शन ए मेंडल, ऑप्शन बी है लीनियस, ऑप्शन सी है लेमार्क, ऑप्शन डी है डार्विन। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी लीनियस। अगला क्वेश्चन है, कौन सी धातु कॉपर सल्फेट घोल से अभिक्रिया नहीं करती? ऑप्शन ए है एफ ई, ऑप्शन बी है ए जी, ऑप्शन सी है एम जी, ऑप्शन डी है जेड एन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ए जी। अगला क्वेश्चन है, जब ब्लीचिंग पाउडर की कार्बन डाइऑक्साइड के साथ क्रिया करते हैं तो ऑप्शन ए यह गैस को अवशोषित कर लेता है, ऑप्शन बी है क्लोरीन गैस निकलती है, ऑप्शन सी है कोई प्रतिक्रिया नहीं होती, ऑप्शन डी है कैल्शियम क्लोराइड बनता है। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा क्लोरीन गैस निकलती है। अगला क्वेश्चन है, गुणसूत्रों में विभाजन न होकर जो कोशिका विभाजन होता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए है सूत्री विभाजन, ऑप्शन बी है असूत्री विभाजन, ऑप्शन सी है अर्धसूत्री विभाजन, ऑप्शन डी है बी बीजाणुजन। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी असूत्री विभाजन। अगला क्वेश्चन है, समस्त बहुकोशिकीय जंतुओं को किस विशिष्ट समूह में रखा जाता है? ऑप्शन ए है मोटाजोआ, ऑप्शन बी है प्रोटोजोआ, ऑप्शन सी है पोरीफेरा, ऑप्शन डी है ऑर्थोपेरा। बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मोटोजोआ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जीवाश्म ईंधन नहीं है? ऑप्शन ए है प्राकृतिक गैस, ऑप्शन बी है पेट्रोल, ऑप्शन सी है कोयला, ऑप्शन डी है चारकोल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी चारकोल। अगला क्वेश्चन है, सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि है? ऑप्शन ए है पीयूष ग्रंथि, ऑप्शन बी है परावटु, ऑप्शन सी है अधिवृक्क एडिनल, ऑप्शन डी है वृषण। बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पीयूष ग्रंथि। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें कोबाल्ट उपस्थित रहता है? बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा?
ऑप्शन ए है हीमोग्लोबिन, ऑप्शन बी है क्लोरोफिल, ऑप्शन सी है विटामिन सी, ऑप्शन डी है विटामिन बी ट्वेल्व। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option D vitamin B twelve. अगला क्वेश्चन है, आयनोस्फीयर की ऊंचाई कितनी होती है? ऑप्शन ए है एक किलोमीटर, ऑप्शन बी है दस किलोमीटर, ऑप्शन सी है सौ किलोमीटर, ऑप्शन डी है एक हज़ार किलोमीटर। बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सौ किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है, नेत्र पर प्रकाश की मात्रा का नियमन करती है। बताइए। ऑप्शन ए है कॉर्निया, ऑप्शन बी है उपतारा, ऑप्शन सी है दृष्टिपटल, ऑप्शन डी है श्वेत पटल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उपतारा। अगला क्वेश्चन है, स्तनधारियों में निषेचन होता है। ऑप्शन ए है गर्भाशयी नालिका में, ऑप्शन बी है गर्भाशय में, ऑप्शन सी सी है मूत्र मार्ग में, ऑप्शन डी है अंडाशय में। बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गर्भाशयी नालिका में। अगला क्वेश्चन है, चमगादड़ निम्नलिखित में से किस वर्ग में रखा जाता है? ऑप्शन ए है सरीसृप, ऑप्शन बी है पक्षी, ऑप्शन सी है स्तनधारी, ऑप्शन डी है जल स्थलचर। इसका सही आंसर बताइए। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी स्तनधारी। अगला क्वेश्चन है, एंजाइम होते हैं। बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए है सूक्ष्म जीवाणु, ऑप्शन बी है प्रोटीन, ऑप्शन सी है फफूंदी, ऑप्शन डी अकार्बनिक यौगिक। बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी प्रोटीन। अगला क्वेश्चन है, रिचर स्केल निम्नलिखित में से किसके मापन में प्रयोग किया जाता है? बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए है वायु की गति, ऑप्शन बी है शरीर का ताप, ऑप्शन सी है भूकंप की तीव्रता, ऑप्शन डी है सागर की गहराई। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी भूकंप की तीव्रता। अगला क्वेश्चन है, वनस्पति तेल के हाइड्रो हाइड्रोजनीकरण में प्रयुक्त उत्प्रेरक है। बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए है लोहा, ऑप्शन बी है प्लेटिनम, ऑप्शन सी है तांबा, ऑप्शन डी है निकिल। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी निकिल। अगला क्वेश्चन है, कार्बनिक पदार्थों के सड़ने पर जो मार्शी गैस उत्पन्न होती है और अधिकांश कोयला खदानों में पाई जाती है, उस गैस का नाम क्या है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा?
ऑप्शन ए है मीथेन, ऑप्शन बी है एथेन, ऑप्शन सी है कार्बन डाइऑक्साइड, ऑप्शन डी है कार्बन मोनोऑक्साइड। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मीथेन। अगला क्वेश्चन है, बैटरी बनाने में किस अम्ल का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए है सल्फ्यूरिक अम्ल, ऑप्शन बी है नाइट्रिक अम्ल, ऑप्शन सी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ऑप्शन डी है एसिटिक अम्ल। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सल्फ्यूरिक अम्ल। अगला क्वेश्चन है, किण्वन प्रक्रिया में निम्नलिखित में से किसका उत्पादन आवश्यक रूप से होता है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसके ऑप्शन है, ऑप्शन ए है इथाइल अल्कोहल, ऑप्शन बी है मिथाइल अल्कोहल, ऑप्शन सी है एसिटिक अम्ल, ऑप्शन डी है खमीर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इथाइल अल्कोहल। अगला क्वेश्चन है, प्राकृतिक रबर को कठोर तथा उछालने योग्य बनाने के लिए किस पदार्थ को मिलाया जाता है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसके ऑप्शन है, ऑप्शन ए है पेट्रोलियम की जेली, ऑप्शन बी है सल्फ्यूरिक अम्ल, ऑप्शन सी है गंधक, ऑप्शन डी है स्पंज। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी गंधक। अगला क्वेश्चन है, सोडियम को मिट्टी के तेल में क्यों रखा जाता है? ऑप्शन ए है अपने मौलिक रूप में बनाए रखने के लिए, ऑप्शन बी है ऑक्सीजन में इसका ऑक्सीकरण हो जाता है, ऑप्शन सी है हवा में वाष्पीकरण हो जाता है, ऑप्शन डी है हवा में यह जलना आरंभ करता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हवा में इसका ऑक्सीकरण होने लगता है। अगला क्वेश्चन है, गन पाउडर मिश्रण होता है, बताइए किसका मिश्रण होता है? ऑप्शन ए है मिट्टी और टीएनटी का, ऑप्शन बी है गंधक, मिट्टी और लकड़ी के कोयलों का, ऑप्शन सी है शोरा, गंधक और लकड़ी के कोयलों का, ऑप्शन डी है टीएनटी व लकड़ी के कोयलों का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी शोरा, गंधक और लकड़ी के कोयलों का। अगला क्वेश्चन है, किसी रासायनिक यौगिक की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? ऑप्शन ए है परमाणु, ऑप्शन बी है इलेक्ट्रॉन, ऑप्शन सी है प्रोटीन, ऑप्शन डी है अणु। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अणु। अगला क्वेश्चन है, हाइपो जिसका उपयोग फोटोग्राफी में होता है रासायनिक तौर पर क्या कहलाता है? ऑप्शन ए है सिल्वर ब्रोमाइड, ऑप्शन बी है सोडियम थायोसल्फेट, ऑप्शन सी है सोडियम फास्फेट, ऑप्शन डी है सोडियम नाइट्रेट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी सोडियम थायोसल्फेट। अगला क्वेश्चन है, अप्राकृतिक रूप से फलों को पकाने के लिए किस गैस का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए है इथाइलिन, ऑप्शन बी है मीथेन, ऑप्शन सी है कार्बन डाइऑक्साइड, ऑप्शन डी है एसिटिलीन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इथाइलिन। अगला क्वेश्चन है, तत्काल शक्ति के लिए खिलाड़ी किसका उपयोग करते हैं? ऑप्शन ए है सुक्रोज, ऑप्शन बी है विटामिन सी, ऑप्शन सी है नमक, ऑप्शन डी है दूध। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सुक्रोज। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा, जाता है? ऑप्शन ए है जल, ऑप्शन बी है मिट्टी का तेल, ऑप्शन सी है प्लास्टिक, ऑप्शन डी है कांच। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मिट्टी। अगला क्वेश्चन है, उत्तल लेंस की क्षमता होती है। ऑप्शन ए है ऋणात्मक, ऑप्शन बी है धनात्मक, ऑप्शन सी है शून्य, ऑप्शन डी है अन्य। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी धनात्मक। अगला क्वेश्चन है, लेंस का एसआई मात्रक क्या है? ऑप्शन ए है मीटर, ऑप्शन बी है मीटर स्क्वायर, ऑप्शन सी है डॉपलर, ऑप्शन डी है अन्य। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, पानी में भरी हुई बाल्टी की गहराई कम दिखाई देती है, इसका क्या कारण है? बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए है पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ऑप्शन बी है अपरावर्तन, ऑप्शन सी है परावर्तन, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी परावर्तन। अगला क्वेश्चन है, मोटर गाड़ी के चालन के समय सामने लगाया रहता है। ऑप्शन ए है अवतल दर्पण, ऑप्शन बी है समतल दर्पण, ऑप्शन सी है उत्तल दर्पण, ऑप्शन डी है अन्य। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उत्तल दर्पण। अगला क्वेश्चन है, जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए है क्लोरीन, ऑप्शन बी है ऑक्सीजन, ऑप्शन सी है हाइड्रोजन, ऑप्शन डी है नियॉन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए क्लोरीन। अगला क्वेश्चन है, कहाँ काम करने वाले व्यक्तियों को ब्लैक लंग रोग होता है? ऑप्शन है विद्युत लोपन उद्योग में, ऑप्शन बी है कार्बनिक विलायक उद्योग में, ऑप्शन सी है पेंट विनायक उद्योग में, ऑप्शन डी है कोयला खान।
इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कोयला खान। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से ऑक्सीजन मिश्रित व निष्क्रिय गैस कौन सी है जो अवरोधित श्वसन से पीड़ित रोगियों को दी जाती है? ऑप्शन ए है हीलियम, ऑप्शन बी है क्रिप्टॉन, ऑप्शन सी है रेडॉन, ऑप्शन डी है ऑर्गन। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हीलियम। अगला क्वेश्चन है, अम्ल वर्षा वनस्पति को नष्ट कर देती है क्योंकि उसमें ऑप्शन ए नाइट्रिक अम्ल होता है, ऑप्शन बी ओजोन होता है, ऑप्शन सी है कार्बन मोनोऑक्साइड होता है, ऑप्शन डी है सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। अगला क्वेश्चन है, एरोसॉल उदाहरण है। ऑप्शन ए है दूध, ऑप्शन बी है न, नदी का जल, ऑप्शन सी है धुआं, ऑप्शन डी है रुधिर। इसका सही आंसर है, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी धुआं। अगला क्वेश्चन है, धूम कोहरा मौजूदा आंख में जलन पैदा करने वाला एक शक्तिशाली द्रव्य है। ऑप्शन ए नाइट्रिक अम्ल, ऑप्शन बी है सल्फर डाइऑक्साइड, ऑप्शन सी है perox peroxy acetyl nitrate, option D है कार्बन डाइऑक्साइड। इसका सही आंसर हो जाएगा option B peroxy acetyl nitrate. अगला क्वेश्चन है, वायुमंडल में कौन सी गैस परावैगनी किरणों का अवशोषण करती है? ऑप्शन ए है ओजोन, ऑप्शन बी है मीथेन, ऑप्शन सी है नाइट्रोजन, ऑप्शन डी है हीलियम। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ओजोन। अगला क्वेश्चन है, कृत्रिम वर्षा या मेघ बिरजन के लिए प्रयोग किए जाने वाले रासायनिक द्रव्य है। Option A silver iodide, option B है सोडियम क्लोराइड, ऑप्शन सी है सूखी बर्फ, ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, हरे फलों को पक, को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए प्रयुक्त होता है। ऑप्शन ए है एथिलीन, ऑप्शन बी है एसिटिलीन, ऑप्शन सी है इथेन, ऑप्शन डी है मीथेन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए एथिलीन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पीड़ानाशी ओजोन का ह्रास करता है? ऑप्शन ए है डीडीटी, ऑप्शन बी है बेंजीन, ऑप्शन सी है methyl bromide, option D है एथिल एथिलीन ओजोनाइड। बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बेंजीन। मेरे वीडियो को एंड तक देखने के लिए धन्यवाद।